कि होप सो आप सब बहुत अच्छे होंगे एंड मेरे एक न्यू वीडियो में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में आपके सामने डिसकस करने बालूं सिये में न्यू प्रैक्टिकल ट्रेनिंग के बारे में बहुत सा रिस्ट्रेंट वह कंफूज रहते हैं कि कौन सी फॉ में मालूम ना होता है तो मैं सारी चीचे आपके सांथ डिसकस करने वाला हूं सबसे फॉस्टिंग मैं आपको बताओं आपको फिफ्टिन मंत की ट्रेनिंग करने हैं अगर आप सीए में इंटरमीडियेट में एडमिसन अगर आपने लिया है इलेविन फैब या उसके बाद ठाव है कि आप किस जगह पे आप ट्रेनिंग कर सकते हो यह किसिया प्रैक्टिसिंग कास्ट इकांटेन यह फॉर्म आफ कोस्ट कॉंटे C organize ग और मिन में सेटेट मेंगने कोरल आप सकती हो cigs कि में अगरा विसक्तिव कोерш bugün आपब के आपकी उस experience को count किया जाएगा and आप यहां पे as a training कभी मत काम करना आप as a employee काम करना या paid assistant आप बोर लो इंस उसके अलाबा अगर आप CS CS student हो और आप अपनी सीए की training कर रहे हो या फिर आप अगर अपनी CS की training कर रहे हो तो उसको यहां पर entertain नहीं किया जाएगा और आपको कोई exemption से नहीं मिलेगा आपको separate training करने पर लेगी कि नेक्स आता है एक turnover limit का कि आपकी turnover लेट 25 25 लाक्स होने चाहिए और फिफ्टी लाक्स होने चाहिए अगर आप सर्विस प्रवाइडर हो तो 25 अगर आप manufacture हो तो 50 लाक्स की turnover लेमिंट है यह बात करते हैं नेक्स होगे हम किस-किस एरिया में काम करना है तरिंग हमारी सब एरिया में आप काम कर सकते हो जहां भी आप ट्रेनिंग आप जॉइन करते हो अब मैंने अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कॉंसेप्ट बात करते हैं कि यह भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप ओलेडी सीए क्वालिफाइड हो और आप सीए में करना चाहत हो और आप बढ़ी सिंग हो तो आपको सीय में की ट्रेसिंग करनी की जरूत नहीं है आप डारेक्ट आप डियुक्त अप एक जैंसन क्लिम कर सकते हो एंड आप सीएम के पर को लिए कर सकते हैं कि अफ।क फोंद्ट तीम प्राते हैं फांस के बारे में तो forms के लिए मैंने एक summary बना लिया है यहां पर देख सकते हो आप यह तो आप ट्रेनिंग करना चाहते हो या फिर और लेड़ी आप उन दिये गे लिस्टेड एरिया में आपने जोब और लेड़ी आप experience आप मार्केट में आप लेड़ी आप जॉब कर रहे हो आप अपने ग्रोथ के लिए आप से में कोर्स में इन्वल हुए हो तो इस केस में आपको टीथरी फॉर्म सम्मिट करना है एंड टू थाउजन रुपीच की फीस आपको इंश्यूट को देनी है इसका जो लास्टेट है GRA अब नेक्स और इसमें पपिंशूट के सापसे last day of the month मैं आपको हमेशा सेका स्वेशन यह दूँँगा कि आप स्टार्टिंग में फॉर्म कर लो जिससे अगर आपकी है तो आपको exam paper देन में दिक्कत नहीं होगी आपको पहले ही problem मालूम हो जाएंगा आप उसको sort out कर सकते हो अब next thing बात करते हैं जो बच्चे training करना चाहते हो तो आपके पास दो option या तो आप form में training कर सकते हो या फिर आप company में training कर सकते हो आप को टेनिंग हो करना है औरतेरर प्रेंग इन गर्प्विकर करना है इसे बमदी निखे सेखि़ अब यहां पर दो एक से की कि इन कीठिञ रेंग at least आपकी 10 month की training complete हो जाने चाहिए जब आप यह form फिल करने जा रहे हो तो उस form पे आपकी joining date and आपकी उस particular date के बीच में 10 month complete हो जाने चाहिए तब ही आप यह form फिल कर सकते हो अब इस form को फिल करने की क्या due date है due date है अगर आप June attempt के लिए अगर आप जाते हो date है तो यह forms होगी सारी forms मैंने आपको बता दिया और कब-कब कौन सी form आपको फिल करनी है यह भी मैंने आपको mention कर दिया है कि इसके लाबा कुछ और अगर important point से तो मैं यहां से देख लेता हूँ आपके लिए फॉर्म जो भी सम्मिट होगा ट्रेनिंग इसकी मिज ऑनलाइन एंड नो ऑफ्रेंट फॉर्म और हाड को पर लेटेट टू प्रैक्टिक ट्रीज इंटर्टेन तो यानि आपको ऑनलाइन इस लिंक पे जाना है और आपको अपनी फॉर्म को सम्मिट करना है और भी questions देख ल आपको अपको बता दिए जब फॉर्म करने जाओगे तो आपको लेस्ट आप डॉक्मेंट्स मिल जाएगी वह डॉक्मेंट्स आपको प्रोवाइट करनी होंगे ठीक है कैना डू प्रैक्टिकल ट्रिंइंस यह से फॉर्म अंडर दी मैंने आपको पहले बताया है वहां सेपेड मैंजमेंट कंसल्टेंस डिवीजन होना चाहिए तब इसको इसको कंसेर किया जाएगा टर्न ओवर लिमिट मैंने आपको लेजी बता दिया हाओ कैना अप्लाइब फॉर एडी फॉन्ट ऑफिस इनकेस ऑफ एक्सेस प्रेमिंट इनकेस ऑप्रैक्टिकल ट्रेनिंग तो एक्सेस प्रेमिंट होगी तो आप इस पार्टिकल मेल आईडे पर मेल करके आप उससे इनकेसनल ओगनाइजेशन के केस में आपको बैलेंस इट की जुरुवत नहीं परती इन सारे केसे में ठीक है वाट विल भी हैपिन केस ऑफ देर इजए चेंज ऑफ इंपलायर दूंग दिटेनर प्रैक्टिकल ट्रेनिंग अब देखा गाप इंपलायर चेंज करते हो तो आपको क्या करना होगा एस्ट्रेंट सेल इन्फर्म एनी चेंज इन प्रैक्टिकल एंप्रिंसिपल और एंपलायर तो देंचिट वितिन 30 देज अफ इस चेंज वित अल्ड दिल्वें डूमें नू नाइन फिर्म टी ओन विल एंपलायर अप्रिंसिपल और इंपलायर अलॉंग इफ यह फ्यू फ्यू फिर्ट आपको पे करने परेगी इस्टूंट सर्विंट अटर इंपलायर इंपलायर इंक्लूडिग दिज़िए ओफलीव एविल एस पर रूल बटेट एक्सेश लिविल जो नॉर्मल लिव इंचूट के सबसे लाउड है उसको सोड़ी उसको कंसिडर किया जाएगा एक्सेश लिप को कंसिडर नहीं किया जागा इघा विच फर्म निग टो वी सम कर सकते हो आई हैब रेजिस्टर्ट विट दी सेमें चुट विफोर फॉर जैन 2008 एम आई रिक्वार्ट वंडर्वर प्रैक्टिकल ट्रीन ट्रीन नॉट अप्लेकल नूट अन्यू एंड यू और कैना पर इन फाइनल ग्रामिशन विदाउट सम्मिटिंग एनी फॉर्म यह सम्मिट करना है यह सटाइफवस के बार में बता गया अगर आप फॉर्म में जाते हो तो आपको यह टाइफवन मिलेगी अगर आप कॉर्पेट में जाते हो तो यह आपको मिनिमॉम इस्ट आइफवन दी जाएगी मैट्टो सीटीज में 10,000 है और 9 में में ऐट थाॉजंट ठीक है दिटेनी सेल बीलिजबल फॉर सिक्स्टी जे लिव बिदाउट पे फॉर एपर इंदेग्जाम सुम्द इंशुटिन टोटल स्पैन आफ ट्रेनिंग पिरियड यानि टोटल आपको 60 देस तक से ज्यादा कि आपको लिव नहीं दी जाएगी दूरिंग योर यानि आपके ट्रेनिंग को एक्स्टेंट कर दी जाएगी वर्किंग आवर्स यह सब सिब कहने की बात होती है तो इसलिए मैं इसको पर डिसकेस नहीं करूंगा I think most of the doubts आपकी इसके बात के लिए हो जाएंगे अब कुछ बचा नहीं है ठीक है अगर कुछ फिर भी आपको लगता है तो आप कॉमेंट करके आप मेरे से पूर सकते हो होप सो आपको वीडियो अच्छा लगाओ थांक्स बाइ टेक क्यारे बेस्ट आप लगक